हेलो दोस्तों, मेरा नाम है प्रिंस और आप देख रहे हैं Educ4tion Prince. दोस्तों, फेसबुक में अभी कुछ दिन पहले एक अपडेट आया है। अगर आप लोगों ने अभी तक फेसबुक एप्लीकेशन अपडेट नहीं किया है तो आप लोगों को वो नहीं दिख रहा होगा। फिलहाल मैंने दो दिन पहले अपडेट किया और जो है आज मैं कोई पोस्ट डिलीट कर रहा हूं अपने फेसबुक ऐप से, तो वो डिलीट नहीं हो रहा है। तो आप लोगों को इस वीडियो में जानकारी देने वाला हूं कि किस तरह से वो डिलीट करना है। अगर आप कोई भी पोस्ट अपने फेसबुक एप्लीकेशन में जाकर वीडियो को या फोटो को डिलीट करते हो तो वो डिलीट नहीं होगा, बल्कि वो एक अचीव में चला जाएगा, जो कि आपको वो दोबारा रिकवर भी हो सकता है। थर्टी डेज का आपको टाइम मिलेगा। और ये उन्होंने अपडेट किया है और बहुत सारे सिंबल्स बदल दिए हैं, फेसबुक के आइकन बदल दिया है, बहुत सारे अपडेट अंदर ही अंदर आपको दिखाता हूं। तो बने रहना इस वीडियो में और वीडियो पसंद आने पर लाइक कर देना। और चलते हैं सीधे फ़ोन में, फिर आपको इसकी जानकारी देते हैं प्रॉपर।
तो दोस्तों हम अपने फेसबुक ऐप में आ गए हैं और आपको दिखा दूं यहाँ पर कि पहले से जो है कुछ कुछ यहाँ पर बदला गया है। और अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे फ़ोटोज़ जो है डिलीट नहीं हो रही हैं, किस तरह से डिलीट होगा। तो एक फ़ोटो एग्जांपल के लिए अपलोड करता हूँ पहले मैं आप लोगों को दिखाने के लिए। यहाँ पर ये अपलोड लगाया मैंने और ये थोड़ा सा टाइम लगेगा, एक मिनट, और अपलोड हो जाएगा। अभी इसको देखते हैं, फिर आपको डिलीट करके दिखाता हूँ कि कैसे ये ऑप्शन, ये देखिए फ़ोटो अपलोड हो चुका है। अब यहाँ पर देखिए कहीं पर भी डिलीट करने का ऑप्शन नहीं है, लेकिन ये डब्बा सा दिया हुआ है और ये चेंज हो गया है। यहाँ पर लिखा हुआ है मूव टू राइसिल बिन, मतलब कि 30 दिन जो है यहाँ पर डिलीट होने में लगेगा इसको। ये 30 दिन बाद ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा। अगर हम इस पर क्लिक करते हैं तो आप पढ़ सकते हैं item in your recycle bin bin will be automatically deleted after 30 days. You can delete them earlier from your recycle bin by going to activity log in your setting. इसको हम वापस भी रिकवर कर सकते हैं सेटिंग्स में जाके, एक्टिविटी लॉग में जाकर दोबारा से हम इस फ़ोटो को ला सकते हैं। ये दोस्तों बदला गया है। और आपको जो है हैशटैग के लिए जो यहाँ पर हैशटैग यूज होता है वो बदला गया है।
ये बॉट कौन है? किसने लिया इसको हमारी टीम में? यार।
और मतलब कि आप वॉच जो वॉच देखते थे उसमें हैशटैग बहुत ज़्यादा यूज हो रहे हैं आजकल, और किसी किसी में वॉच का फीचर्स भी नहीं दिया हुआ है। तो कुछ कुछ बदलाव कर रहा है फेसबुक, और ये बहुत बड़ी अपडेट है कि फ़ोटो जो है डिलीट नहीं हो रहा। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक ऐड और हुआ है मूव टू आर्चिव, मतलब कि हमारा फ़ोटो वापस आ सकता है। अगर हम फ़ोटो डिलीट कर दिए हैं या 30 दिन का जो आर्चिव में चला गया है उसको हम रिकवर कर सकते हैं इसी जगह से। यहाँ पर मूव टू आर्चिव भी लिखा हुआ है, जो फ़ोटो डिलीट किया है वो फ़ोटो वापस आएगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये छोट छोटी सी एक अपडेट थी जो कि आपको लोग बतानी थी। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दे, चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।